जय हिंद प्यारे साथियों, unique study with Ajay YouTube channel पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज के इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ वही कॉलेज लेक्चरर की वैकेंसी को लेकर। देखो, कॉलेज लेक्चरर की वैकेंसी में यूजीसी रेगुलेशन 2018 को लागू करने का पूरा प्लानिंग चल रही है गवर्नमेंट की, और जब पीएचडी कंपलसरी कर दिया जाएगा तो उन सभी विद्यार्थियों को नुकसान होने वाला है जिन्होंने पीएचडी नहीं कर रखी है या फिर जिनका केवल नेट क्वालिफाई है और वो बिल्कुल सीरियस होकर तैयारी में लगे हुए हैं। और सबसे स्पेशली रियलिटी के साथ बोल रहा हूँ प्यारे साथियों, इसमें जो लोग ऐसे सोच रहे हैं कि अपनी तो पीएचडी है, हमारा तो हो जाएगा भाई, ये यूजीसी रेगुलेशन 2018 लागू होगा, हमारी पीएचडी है, हमारा हो जाएगा, आप सोचना भी मत, क्योंकि फिर कुछ अलग ही कहानियाँ चलेंगी यहाँ पर। जब वो रेगुलेशन लग गया और इंटरव्यू बेस पर और गुड एकेडमिक रिकॉर्ड के बेस पर आपका सिलेक्शन होगा, तो फिर समझो ऑथेंटिक तरीके से, रियलिटी के साथ, ईमानदारी के साथ ये भर्ती किसी भी हाल में पूरी नहीं होने वाली है। ठीक है, तो देखो मैं आपसे ऑलवेज रिक्वेस्ट करता हूँ कि जब तक आप कुछ नहीं करोगे तब तक कुछ नहीं होने वाला। यदि जिस दिन गवर्नमेंट ने फिक्स कर दिया, जब बोर्ड ने फिक्स कर दिया कि भाई अब की बार हम एग्जाम नहीं लेंगे, तो आप कितनी भी ताकत लगा लेना, कुछ नहीं कर पाओगे। बाद में फिर भूख हड़ताल पर बैठोगे, धरना प्रदर्शन करोगे, रोओगे बिलखोगे कि हमारी ज़िंदगी बर्बाद हो गई, इतने साल से सपने देख रहे थे, फिर वो सपने रह जाएंगे। ठीक है, तो मैं आपसे हर बार रिक्वेस्ट करता हूं कि अपने कैरियर के लिए आप फ़ोन में पाँच घंटे लगा देते हो, कभी एक घंटे किसी से बात कर लिए, केवल एक दिन अपने इन फ्यूचर केयर, जो आपका जो लाइफ है, आपका जो फ्यूचर है, उसके लिए एक दिन निकालो। और ये फॉर्मेट आज आपको मैं बताने वाला हूँ, आपका जो भी विधायक है या फिर आपका जो भी एमपी है, एमएलए है, उनसे आप ये काम करवाओ। ठीक है, उनसे एक ज्ञापन दुआओ। ठीक है, और जब दुआओगे तो जब वहीं से बात बढ़ेगी, जब बहुत सारे लोग दुआएंगे ना, तो उससे गवर्नमेंट को पता चलेगा कि ये रियल में जो होने वाला है वो गलत हो रहा है। तो यहाँ पर मैं देखो, श्रीमान राजेंद्र सिंह यादव उच्च शिक्षा मंत्री, बिल्कुल इसी फॉर्मेट में करवा लो आप, इसी को ऐसे कैसे टाइपिंग करवा लो और फिर नीचे का सिग्नेचर वगैरह ये चेंज कर दो, बस आपको कुछ भी दिमाग नहीं लगाना है, इसी को एज it is आपको टाइपिंग करवानी है। ठीक है, सेवा में श्रीमान राजेंद्र सिंह यादव उच्च शिक्षा मंत्री, कॉलेज शिक्षा विभाग, राजस्थान सरकार। विषय, कॉलेज शिक्षा विभाग में सहायक आचार्य के पदों पर प्रतियोगिता परीक्षा से भर्ती की वर्तमान प्रणाली आगामी भर्ती में जारी कर रखने बाबत। महोदय, उपयुक्त विषयांतर्गत निवेदन है कि आपकी सरकार द्वारा कॉलेज शिक्षा में सहायक आचार्य के पदों पर भर्ती हेतु चयन प्रक्रिया को पारदर्शी एवं भ्रष्टाचार मुक्त बनाने हेतु वर्ष 2009 में शत प्रतिशत साक्षरता के स्थान पर प्रतियोगिता परीक्षा अट्ठानवे परसेंट परीक्षा और 12 परसेंट साक्षात्कार का प्रावधान किया गया था, जिसके तहत अब तक दो वर्ष भर्तियां वर्ष 2014 और वर्ष 2020 में की गई। परंतु वर्तमान में समाचार पत्रों एवं सोशल मीडिया के माध्यम से यह प्रकाश में आया कि आगामी असिस्टेंट प्रोफेसर की भर्ती बिना प्रतियोगी परीक्षा के केवल पीएचडी शैक्षणिक अंकों के प्रतिशत एकेडमिक रिकॉर्ड एवं इंटरव्यू के माध्यम से की जाएगी, जो कि एक अपारदर्शी प्रणाली है तथा इसमें भाई भतीजावाद एवं भ्रष्टाचार को बढ़ावा मिलेगा। देखो भाई लोगों, इस वाली लाइन को स्पेशली वो लोग सुने जो पीएचडी कर रखे हैं, जिनका गुड एकेडमिक रिकॉर्ड बहुत अच्छा है, जिनका गुड एकेडमिक स्कोर अच्छा है, जिन्होंने पीएचडी कर रखी है और वो खुद को धुलंधर समझ रहे हैं कि भाई ये रूल लगा तो हम तो असिस्टेंट प्रोफेसर बन जाएंगे। वो इस लाइन को बार बार पढ़ के देखो, तुम्हारा कुछ नहीं होने वाला। फिर चाहे आपकी पीएचडी हो, चाहे आपकी ग्रेजुएशन में 90% हो, चाहे आपकी ट्वेल्थ में 90% हो, चाहे आपकी टेंथ में 90% हो, चाहे आपकी पोस्ट ग्रेजुएशन में 90% हो, चाहे आपने एमफिल कर रखी हो, चाहे पीएचडी कर रखी हो, चाहे आपका जेआरएफ हो, आपका कुछ नहीं होने वाला। केवल ये होगा, हंड्रेड परसेंट ये होगा, ठीक है। तथा इस प्रणाली से ग्रामीण पृष्ठभूमि एवं आर्थिक वर्ग से कमजोर लाखों अभ्यर्थी अनौपचारिक रूप से भर्ती से बाहर हो जाएंगे। ये बात बिल्कुल हंड्रेड परसेंट सही है, जो कि आपको फिलहाल में नहीं लग रही है। आपको फिलहाल में मैं खुद ही पागल लग रहा हूँ कि यार ये क्या पागल सा इंसान है जो कभी क्या कभी क्या ऐसे वीडियो ला, लाता रहता है, ठीक है ना। देखो मैं कल भी बता रहा था, पिछले वीडियो में भी बताया था और आज भी बता रहा हूँ मैं, मेरा यहाँ पर कोई इंटेंशन नहीं है असिस्टेंट प्रोफेसर बनना। पिछली वाली भर्ती भी मैंने एग्जाम नहीं दिया, लगे ना लगे वो बात अलग है। और मेरा लगातार ज्योग्राफी से तीन बार जेआरएफ है, बयासी क्वेश्चन ठीक है मेरे ज्योग्राफी में। थर्ड पेपर मैं कोशिश कर सकता था, चाहता तो, लेकिन मेरा गवर्नमेंट जॉब लगने का कोई इंटेंशन नहीं है। तो ये जो मैं कोशिश कर रहा हूँ ये वीडियो बनाने की और ये इस तरीके की कोशिश कर रहा हूँ, ये मेरा कोई सेल्फ इसमें वो नहीं है, कोई मेरा खुद का स्वार्थ नहीं है कि चलो वैकेंसी आएगी मैं तैयारी करूँगा और मैं असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए, अ, इंतज़ार कर रहा हूँ या मैं बन जाऊँगा। मेरा गवर्नमेंट जॉब का कोई इंटेंशन नहीं। ये जो भी मैं कुछ कर रहा हूँ ये केवल आपके लिए। बड़ी मुश्किल से हज़ार, पंद्रह सौ, दो हज़ार व्यूज आएंगे तो उससे यूट्यूब भी मेरे को लाखों में रुपए नहीं देगा, बड़ी मुश्किल से पाँच सात रुपये देगा, ठीक है। तो मैं ये पाँच सात रुपए के लिए भी मैं ये काम नहीं कर रहा यहाँ पर भाई। <clears throat> यहाँ पर भी ये इसके बारे, इसके बजाय मैं कोई भी असिस्टेंट प्रोफेसर की रिक्रूटमेंट का वीडियो, अलग अलग यूनिवर्सिटी असिस्टेंट प्रोफेसर की वैकेंसी निकालती रहती हैं, उनका पाँच मिनट का वीडियो बनाऊंगा, उसमें इसकी तुलना में ज़्यादा व्यूज आ जाएंगे, वहाँ से इसकी तुलना में ज़्यादा अर्निंग हो जाएगी। मैं एक छोटा सा फंडा बता रहा हूँ मेरा अपना, तो आप ये मत सोचना कि चलो ये मैं अपने हित में, ये केवल और केवल आप लोगों के लिए ये मैं कोशिश कर रहा हूँ। और आपको जब तक आप लोग इसमें इन्वॉल्व नहीं होगे, जब तक आप इस, आप लोग इसमें, अ, अ, साथ नहीं दोगे, तब तक ये बिल्कुल इम्पॉसिबल है। एक दो लोगों के करने से कुछ नहीं होने वाला, जब तक सभी के सभी मिलकर नहीं करेंगे तब तक कुछ नहीं होगा। तो हमें सभी को साथ मिलकर इसमें, अ, शामिल होना चाहिए, क्योंकि ये हमारा एक सुनहरा भविष्य बनाने वाला है।
यदि ये रेगुलेशन हट जाएगा, वो पहले वाली प्रोसेस रह जाएगी रिटन एग्जामिनेशन की और इंटरव्यू की, तो हमारा जो असिस्टेंट प्रोफेसर बनने का सपना है ना, वो हर हाल में पूरा होने का पूरा पूरा चांस रहेगा। और यदि उसको हटा दिया गया और ये नया नियम ला दिया गया ना, तो मैं फिर से बोल रहा हूँ, लगे जितनी ताकत लगा लेना, चाहे फिर आपका गुड एकेडमिक स्कोर कितना भी अच्छा हो, चाहे आपने पीएचडी कर रखी हो, चाहे आपका जेआरएफ हो, चाहे आपने कितने रिसर्च पेपर पब्लिश कर रखे हो, कुछ नहीं होने वाला, वो केवल रखे के रखे रह जाएंगे। थोड़े दिन बाद में उन्हीं के ऊपर दीमक लगना चालू हो जाएगी, ठीक है ना। ये बिल्कुल रियलिटी है, क्योंकि वहाँ पर ये चलेगा। अतः आपसे निवेदन है कि कॉलेज शिक्षा विभाग में सहायक आचार्य के पदों पर होने वाली आगामी भर्ती केवल प्रतियोगिता परीक्षा या प्रतियोगिता परीक्षा एवं साक्षात्कार नब्बे प्रतिशत परीक्षा एवं दस परसेंट साक्षरता के माध्यम से करवाई जाए, जिससे भर्ती में सभी अभ्यर्थियों को समान अवसर मिले, पारदर्शिता रहे एवं योग्य अभ्यर्थियों का चयन हो सके। देखो, अब आपको कुछ नहीं करना, बिल्कुल एज it is इसको टाइप करवा लो आप, ठीक है। और उसके नीचे फिर आप सिग्नेचर कर दो। जैसे यहाँ पर प्रार्थीगण है, जैसे सुरेंद्र पूनिया है, सुरेंद्र कुमार सैनी है, इस तरीके से, ठीक है। नीचे दो तीन पेज जोड़ दो आप, कोई दिक्कत नहीं है। आप डुप्लीकेट नाम लगा दो, डुप्लीकेट नंबर लिख दो, कोई इशू नहीं है इसमें। आप अपने किसी भी रिलेटिव का नंबर लगा दो, चाहे नंबर गलत लगा दो आप, बाद में स्विच ऑफ नंबर आए, कोई इशू नहीं है। आप गलत नाम, किसी का नाम लिख दो, किसी के सिग्नेचर कर दो, किसी के मोबाइल नंबर लगा दो, ऐसे मोबाइल नंबर लगा दो जो अवेलेबल ही नहीं है दुनिया में, लेकिन करो कुछ। यहाँ पर इकतीस कैंडिडेट थे, इसको सौ तक पहुँचा दो, इकसठ तक पहुँचा दो, वो लोग नहीं करेंगे कॉल कर करके ट्राई, क्योंकि ये वाला पेज पता नहीं कहाँ रहेगा। सबसे मेन ये वाला पेज है जो वायरल वहाँ तक पहुँच पाएगा, ठीक है। तो मेरी आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ कुछ करो। जब तक आप सब लोग नहीं करोगे तब तक कुछ नहीं होने वाला। और अब बहुत लंबा टाइम नहीं है कि चलो हम आराम से कर लेंगे, क्योंकि जिस दिन बोर्ड ने निकाल दिया कि यूजीसी रेगुलेशन को कम्प्लीटली फॉलो किया जाएगा, रिटन एग्जाम नहीं करवाया जाएगा, गुड एकेडमिक स्कोर और इंटरव्यू के बेस पर सिलेक्शन दिया जाएगा, तो बस फिर कितनी हड़ताल कर लेना, कितने अनशन कर लेना, कुछ भी नहीं कर पाओगी, मैं लिख के दे सकता हूँ आपको, ठीक है। तो बहुत बहुत धन्यवाद आपको देखने के लिए। Thanks bye प्यारे साथियों।